दोस्तों फायरबोल्ट ने अपनी एक नई स्मार्ट वॉच लॉन्च कर दी जिसका नाम है अल्माइट। अब ये जो fireboltt almighty smartwatch है ये कंप्लीट स्पेसिफिकेशंस के साथ में आती है। मतलब इसमें ब्लूटूथ कॉल है, एमोलेड डिस्प्ले है, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले है, सारे आपको फिटनेस फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। तो फुल्ली फीचर्स लोडेड आप स्मार्ट वॉच इसको बोल सकते हो। लेकिन इसकी जो प्राइस है वो अंडर फाइव थाउजेंड रुपीज़ में इसको कंपनी ने लॉन्च किया है। तो इस वीडियो में मैं आपको Fire Boltt Almighty के कंप्लीट स्पेसिफिकेशंस के बारे में बताने वाला हूँ, उसकी प्राइसिंग की क्या आपको अपडेट्स है वो सब कुछ आगे आपको पता चल जाएगा। तो अगर आपका भी प्लान है अंडर फाइव थाउजेंड रुपीज़ कोई स्मार्ट वॉच बाय करने का जो फुल्ली फीचर लोडेड हो तो वीडियो को आप पूरा जरूर देखिए। सबसे पहले बात करेंगे Fire Boltt Almighty smartwatch के हम दोस्तों डिज़ाइन को लेके। तो इसमें आपको सर्कुलर फ्रेम देखने को मिल जाता है जो लगता है मेटल का बना हुआ है और राइट हैंड साइड में दो फिजिकल की आपको देखने को मिल जाती हैं। इसमें जो स्ट्रैप है उसमें दो ऑप्शन आपको मिलेगा, सिलिकॉन और लेदर। आप अपनी पसंद के हिसाब से बाय कर सकते हो कि कौन सा आपको स्ट्रैप लेना है, लेकिन आपके इसके स्ट्रैप्स को आप चेंज कर सकते हो, थर्ड पार्टी स्ट्रैप भी लगा सकते हो और इसमें आपको स्पोर्टी डिजाइन देखने को मिल जाता है। तो लुक्स में काफ़ी बढ़िया ये स्मार्ट वॉच लग रही है, एक प्रीमियम फील भी आपको कहीं ना कहीं इस वाले स्मार्ट वॉच में देखने को मिल जाएगा। बात कर लें अगर डिस्प्ले की तो Fire Boltt Almighty smartwatch में 1.39 इंचेस की आपको सर्कुलर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलती है, जिसका स्क्रीन रेजोल्यूशन है 454 इंटू 454 पिक्सल्स का। इसमें आपको मल्टीपल वॉच फेसेस देखने को मिलते हैं और ऑलवेज ऑन डिस्प्ले की फंक्शनैलिटी भी आपको इसमें देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले की ब्राइट आपको देखने को मिल जाएगी, तो आउटडोर में कोई इश्यू नहीं होने वाला है। तो मैं एक शब्द में अगर बोलूँ तो आपको अच्छी खासी डिस्प्ले इस वाले स्मार्ट वॉच में मिल जाएगी। इसमें डिस्प्ले साइड से कोई दिक्कत आपको देखने को नहीं मिलेगी। अगर बात कर लें फिटनेस फीचर्स की तो इस वाले स्मार्ट वॉच में आपको एस पी ओ टू मिल जाता है, हार्ट रेट मॉनिटरिंग है, ब्लड प्रेशर मॉनिटरिंग मिल जाती है, स्लीप ट्रैकिंग मिल जाती है, stress detection, calorie burn, step count, इस तरह के आपको बहुत सारे जो है फिटनेस फीचर्स देखने को मिल जाएंगे और इनकी एक्यूरेसी भी काफ़ी बढ़िया आपको देखने को मिल जाएगी। अगर बात कर लें वर्कआउट्स मोड की तो Fire Boltt Almighty smartwatch में बिल्ट इन आपको 11 वर्कआउट्स मोड देखने को मिलते हैं। तो 11 वर्कआउट्स मोड यहाँ पर आपको बिल्ट इन देखने को मिलेंगे। तो वर्कआउट्स मोड के जो नंबर है वो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा नहीं है, पर मैं इतना श्योर हूँ कि हम लोग जो भी वर्कआउट्स मोड अपनी डेली लाइफ में करते हैं वो आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। और एक बात आपको और बता दूं कि इसमें आपको बिल्ट इन जीपीएस देखने को नहीं मिलता है। तो अगर आप आउटडोर कोई एक्टिविटी करते हो तो जीपीएस डेटा आपको नहीं मिलेगा, आपको अपना फ़ोन कैरी करना होगा। अगर आपका फ़ोन स्मार्ट वॉच से कनेक्ट है तो उस केस में आपको जीपीएस डेटा इसमें देखने को मिल सकता है। और इस वाले स्मार्ट वॉच का जो सबसे हाईलाइटिंग फीचर है वो है ब्लूटूथ कॉल्स का होना। इसमें बिल्ट इन माइक्रोफोन और स्पीकर होने वाला है, जिसकी मदद से आप ब्लूटूथ कॉल कर सकते हो। अगर आपके फ़ोन पर कोई कॉल आई है तो इस वाले स्मार्ट वॉच के थ्रू आप रिसीव करके बात कर सकते हो। इसमें कुछ आपको क्विक फीचर्स देखने को मिल जाते हैं, जैसे आप कोई कॉन्टैक्ट सेव करके रख सकते हो या फिर रिसेंट डायल आप कर सकते हो। ये कुछ फंक्शनैलिटी आपको देखने को मिल जाती है। अब देखने वाली बात यह है कि इसका जो ब्लूटूथ कॉल का फीचर है या फिर इसका माइक्रोफोन और जो स्पीकर है वो कितने अच्छे से परफॉर्म करता है इसके बारे में तो अभी नहीं पता, लेकिन नाम के लिए इसमें ब्लूटूथ कॉल फंक्शनैलिटी आपको देखने को मिल जाती है। अगर आप में से कोई इस वाले स्मार्ट वॉच को बाय करें तो मुझे ज़रूर बताइएगा कि इसका जो ब्लूटूथ कॉल फंक्शनैलिटी वो सच में काफ़ी सही से काम करता है या फिर सिर्फ नाम के लिए ही कंपनी ने इसमें दिया हुआ है। वैसे इस वाले स्मार्ट वॉच में कंपनी क्लेम करती है टेन डेज का बैटरी बैकअप, लेकिन अगर आप ऑलवेज ऑन डिस्प्ले ऑन करो, ब्लूटूथ कॉल्स को यूज़ करो, तो मुझे लगता है कि तीन से चार दिन का आपको मैक्सिमम इसमें बैटरी बैकअप देखने को मिलेगा। तो अगर ये स्मार्ट वॉच दोस्तों सिक्स टू सेवन डेज का बैटरी बैकअप देखी थी ऑलवेज ऑन डिस्प्ले पे ब्लूटूथ कॉल्स पे तो काफ़ी अच्छा होता, लेकिन फिर भी अगर ये थ्री टू फोर डेज का भी बैटरी बैकअप दे दे रही है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले, आप ट्वेंटी फोर इंटू सेवन ऑन करके रखे हो, ब्लूटूथ कॉल्स भी यूज़ कर रहे हो, तो मेरे हिसाब से काफ़ी सही है। लेकिन मुझे नहीं लगता कि तीन से चार दिन का भी बैटरी बैकअप ये देगी अगर आप ऑलवेज ऑन डिस्प्ले और जो है ब्लूटूथ कॉल्स को रेगुलरली यूज़ करो। वैसे Fire Boltt Almighty में एक अच्छा फीचर और भी देखने को मिल जाता है, इसमें असिस्टेंट आपको देखने को मिल जाता है। अब ये डिपेंड करेगा कि आप कौन सा फ़ोन यूज़ कर रहे हो। अगर एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ कर रहे हो तो आपको गूगल असिस्टेंट मिल जाएगा, और अगर आप आईफोन यूज़ कर रहे हो तो आपको उसमें सिरी देखने को मिल जाएगी। Fire Boltt Almighty दोस्तों I P sixty seven rating के साथ में आती है, मतलब ये वाटर रेसिस्टेंट होने वाली है। लेकिन अगर इसमें आप ज़्यादा पानी डाल देते हो या फिर पानी में ये भीग जाती है काफ़ी देर तक, तो उस केस में ये स्मार्ट वॉच ख़राब हो सकती है। और नोटिफिकेशंस की बात कर लें तो इस वाले स्मार्ट वॉच में आपको सभी तरह के नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएंगे, कॉल, मैसेज, ईमेल, आपके सभी सोशल मीडिया ऐप्स के भी नोटिफिकेशन मिल जाएंगे। आप नोटिफिकेशन को कस्टमाइज भी कर सकते हो अपनी नीड के हिसाब से। तो ओवरऑल दोस्तों कुछ यही फीचर्स होने वाले हैं Fire Boltt Almighty में। अगर आप फीचर्स देखते हो तो सारे फीचर्स आपको दे दिए हैं जो पंद्रह हज़ार के स्मार्ट वॉच में होता है वो अंडर फाइव थाउजेंड के स्मार्ट वॉच में आपको कंपनी ने दे दिया है। अब देखने वाली बात यही है कि सारे फीचर्स कितने अच्छे से काम करते हैं, वो एक सबसे बड़ा दोस्तों यहाँ पर मैटर रहेगा। बाकी अगर मैं आपको प्राइसिंग बता दूं तो कंपनी ने इसको four thousand nine hundred ninety nine rupees का लॉन्च किया, फाइव थाउजेंड में कंपनी ने इसको लॉन्च किया है। तो प्राइसिंग तो इसकी काफ़ी अच्छी रखी गई है, बस फीचर्स सही से काम करें तो एक बहुत अच्छी स्मार्ट वॉच होने वाली है। बाकी आप लोगों का क्या ओपिनियन है इस वाले स्मार्ट वॉच को लेके, ये आप मुझे नीचे कमेंट करके बता सकते हो। अगर वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए कुछ इसी तरह के वीडियोस को देखने के लिए। तो बस दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूं मैं आपसे अपनी अगले वीडियो में।